नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है हमारे YouTube चैनल टेक्निकल सवाल जवाब में। और दोस्तों फिर हाजिर हूँ एक नई जानकारी के साथ में, तो पूरा वीडियो देखना ना भूलें। और आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को subscribe नहीं किया है तो अभी subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि हमारे नए वीडियो आपको मिलते रहे। तो दोस्तों आज मैं ऐसे एक एंड्रॉयड एप्लीकेशन के बारे में बात करने वाला हूँ, उसका नाम है कैम फाइंडर। ये आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। तो दोस्तों इसको मैं प्रैक्टिकली आपको बताऊंगा कि ये किस तरह से काम करता है और आप इसका उपयोग बहुत ही अच्छे से कर सकते हो। ये बहुत ही काम का है, तो आप पूरा वीडियो देखना ना भूलें और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए दोस्तों। चलिए हम इसको ओपन कर लेते हैं। कैम फाइंडर, ये मैंने इसको ओपन कर लिया है। यहाँ पे कुछ परमिशन मांग रहा है, इसको अलाउ कर देते हैं और डायरेक्ट दोस्तों ये इसका कैमरा ही ओपन हुआ है। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है ये, आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। और, और भी मेरे पास ऐसे एंड्रॉयड एप्लीकेशन के ट्यूटोरियल है, वो आप देख सकते हो मेरे यूट्यूब चैनल पे जाके। डिस्क्राइब में आपको पूरे वीडियो की लिंक मिल जाएगी। तो दोस्तों इसको हम प्रैक्टिकली यूज़ करते हैं। देखिए दोस्तों ये कैमरा ओपन हो गया। यहाँ पे स्ट्रीमिंग, ये जो पहला ऑप्शन वो है स्ट्रीमिंग, यहाँ पे दिख रहा होगा स्ट्रीमिंग। इसके बाद में फेवराइट, कैप्चर, हिस्ट्री और सेटिंग। दोस्तों पहले मैं सेटिंग में दिखा देता हूँ आपको क्या है इसमें। कैमरा से जो चलने वाला एप्लीकेशन है कैमरे का ही उपयोग करता है, तो यहाँ पे कैमरे की सेटिंग दी है खास। फ्लैश बंद या चालू या फिर ऑटो मोड पे है, तो यहाँ पे आपको जैसा चाहिए आप सेटिंग कर सकते हो। बारकोड स्कैनर बंद या चालू रखना तो इसको चालू रहने दीजिए दोस्तों। इसके बाद में अलर्ट वॉइस यहाँ पे ऑन रखिए, इसे भी अलर्ट वॉइस की स्पीड प्लस यहाँ पे लैंग्वेज, यहाँ पे कोई सी भी लैंग्वेज सिलेक्ट कर सकते हो आप। उसके बाद में यहाँ पे पब्लिक फीड है, इसे बंद रखिएगा तो अच्छा है दोस्तों। चलो आप इसको स्कैन करते हैं, यहाँ से कैमरे पे जाएंगे, आप इसका कैसे उपयोग कर सकते हो वो देखेंगे। ये मैंने कैमरे को ओपन कर लिया, कैमरा ओपन हो गया। यहाँ पे कुछ स्कैन करके देखते हैं दोस्तों कैसे काम करता है। जैसे कि ये मेरे लैपटॉप पे ये स्क्रीन वो लगा हुआ प्रोसेसर का, इसको मैंने फ़ोटो, ये मैंने फ़ोटो खींच लिया इसका, और ये स्कैन हो रहा है या फिर सेंडिंग। इसके लिए नेट आवश्यक है, आपका डाटा ऑन होना चाहिए ताकि अच्छे से रिजल्ट मिले। और दोस्तों यहाँ पे ये जो फ़ोटो है वो भेजी जा रही है सर्वर पे। ये इसको सेंड करने के बाद में इसको ये रिपोर्ट वापस भेजेगा, इसकी पूरी जानकारी हमें डिटेल से मिलेगी।
तो दोस्तों ये आपके नेट के ऊपर डिपेंड करेगा कि आपका पास नेट या डाटा प्लान कौन सा है और स्पीड कितनी मिल रही है। दोस्तों यहाँ पे मेरे पास स्पीड थोड़ी स्लो है, इसलिए ये टाइम लग रहा है सेंडिंग में। कोई बात नहीं, ये यहाँ पे ये आपको दिख रहा होगा ये सेंडिंग, यहाँ पे इसके बाद में आइडेंटिफाई हो रहा है, इसको इस फोटो की आइडेंटिफाई यानी पहचान की जा रही है। यहाँ पे ये दिख रहा होगा आपको, जल्दी ही इसका रिजल्ट आ जाएगा हमें। ये यहाँ पे ये ब्लैक इंटेल, यहाँ पे इसके ये रिजल्ट आ रहे हैं दोस्तों, ये black Intel core,
Black Intel Core i laptop.
ये वॉइस रिप्ले आया दोस्तों, और यहाँ पे इसका ये पूरा डिटेल आ गया है। देखिए दोस्तों ये पूरी डिटेल इसकी आ गई है इस लैपटॉप की। तो यही है इसकी खासियत दोस्तों। एक और एग्जांपल में देके बता देता हूँ आपको, वो है, आ, मैं यहाँ पे एक फ़ोटो इसके करके बताता हूँ आपको ट्रिमर का। यहाँ पे इसको ये मैंने स्कैन कर लिया, इसको स्कैन या फिर मैंने इसका फ़ोटो खींच लिया। अब फ़ोटो खींचने के बाद यहाँ पे ये आइडेंटिफाई हो गया है, यहाँ पे इसकी ये जो डिटेल आ गई है पूरी। तो दोस्तों ये किसी भी प्रोडक्ट को स्कैन कीजिए और आप उसकी पूरी डिटेल पा सकते हो कुछ ही टाइम में। ये यहाँ पे ये इसकी पूरी डिटेल आ गई है यहाँ पे दोस्तों, ये आपको दिख रही होगी यहाँ पे। और इसका ये जो वेबसाइट या फिर लिंक है वो भी अभी थोड़ी देर में ओपन हो जाएगी। अभी ये प्रोसेसिंग यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, आइडेंटिफाई चल रहा है। यहाँ पे कुछ जानकारी आई वो है black and grey Philips narrow saver box. तो ये बॉक्स का दिया है, हमने बॉक्स स्कैन किया था, इसकी डिटेल और आइडेंटिफाई चल रहा है, तो ये जल्द ही आइडेंटिफाई हो जाएगा और आपको इसकी पूरी जानकारी,
Black and gray Philips Pro Skin Shaver Box.
ये यहाँ पे पूरी जानकारी आ गई दोस्तों। Black and grey Philips pro skin यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे। और ये नेट से चलता है इसीलिए ये थोड़ा स्लो लग रहा है, लेकिन आपको बहुत ही अच्छी और सटीक जानकारी देगा, तो आप इसका उपयोग कर सकते हो। इस एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करके आप इसका उपयोग कर सकते हो बड़ी आसानी से।
तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए दोस्तों। और आपको इस वीडियो से संबंधित कोई सवाल या फिर अन्य कोई टेक्नोलॉजी से जुड़ा सवाल हो तो आप हमें कमेंट्स करके बताइए, हम आपका जवाब देंगे एक वीडियो के रूप में। तो दोस्तों तब तक के लिए धन्यवाद, फिर मिलेंगे।